नमस्कार, मैं वरेण्यम ayurveda से डॉक्टर रश्मि सुधा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस का नया वेरिएंट ओमाइक्रोन या ओमिक्रोन हम सबके दरवाजे पर दस्तक दे चुका है, तो इसके बारे में ज़रूरी जानकारी प्राप्त करते हैं। ayurveda के दृष्टिकोण से यह जो बीमारी है ये प्राणवायु स्रोतस को अफेक्ट करती है, यानी रिस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। सबसे पहले इसके सिम्टम की बात करें तो इसमें जो मोस्ट कॉमन सिम्टम है वो है फीवर, हेडेक, कफ और lack of smell, lack of taste. ये मोस्ट कॉमन सिम्टम है जो कि डेल्टा वायरस में भी, जो डेल्टा वेरिएंट था उसमें भी ये पाया जाता था। जो लेस कॉमन सिम्टम है उसमें बॉडी एक, हेडेक, कफ, इसके अलावा डायरिया और कंफ्यूजन, इस मेंटल कंफ्यूजन, इस तरह के भी सिम्टम्स देखे जा रहे हैं। जो सीवियर सिम्टम है उसमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ या डिस्कम्फर्ट इन चेस्ट, जो चेस्ट में टाइटनेस का होना या कंफ्यूजन का होना, ये मोस्ट सीवियर सिम्टम है। श्वास लेने में तकलीफ़, बहुत ही कठिनाई से श्वास का लेना, ये मोस्ट सीवियर सिम्टम में आता है। जैसे कि हम जानते हैं कि ओमिक्रॉन आ चुका है लेकिन डेल्टा वायरस अभी ख़त्म नहीं हुआ है, साथ में कॉमन फ्लू और बाकी दूसरे वायरस भी हैं। तो ओमिक्रॉन जो वायरस है, अगर हम ये सोच रहे हैं, इसको हल्के में ले रहे हैं कि इससे, इस इन्फेक्शन से डरने की ज़रूरत नहीं है, तो उन लोगों के लिए ये ख़ास है कि चूँकि सारे वायरस अभी हैं और उनके इन्फेक्शन हो सकते हैं और ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ओमिक्रॉन के ही सिम्टम्स दिखें या उसी का इन्फेक्शन आपको हो, ये वायरस एक दूसरे के साथ कंबाइन करके भी सिम्टम पैदा कर सकते हैं, इसलिए इनसे सावधान रहने की ज़रूरत है। जैसा हमने पिछले वेव में किया था, सावधानी बरती थी, और वैसा ही इस वेव में भी हमें सावधानी बरतने की ज़रूरत है। खासकर जो स्मोकर्स हैं, जो सिगरेट पीते हैं, उनको ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये रिस्पिरेटरी सिस्टम पे अफेक्ट करने वाला वायरस है और ऑलरेडी उनका रिस्पिरेटरी सिस्टम, लंग्स और जो ट्रैकिया है, जो विंड पाइप है, वो ऑलरेडी अफेक्टेड है, वीक हो चुका है, तो उनको ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। आयुर्वेद की दृष्टि से देखा जाए तो ये प्राणवायु स्रोतस को अफेक्ट करने वाली व्याधि है। प्राण मतलब होता है वायु, तो प्राणवायु स्रोतस का लिटरल मीनिंग है कि वो चैनल, वो स्रोतस जो ऑक्सीजन कैरी करता है। प्राणवायु स्रोतस में डाइजेस्टिव सिस्टम, रिस्पिरेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम, ये तीनों जो सिस्टम हैं इनको ध्यान में रखने की ज़रूरत है।
जो अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो जैसा कि सभी वायरस में होता है, ये तीन या पाँच या सात दिनों में अपने आप इनकी पावर वीक होने लग जाती है। तो इनकी पावर वीक होने लग जाएगी बशर्ते हमारा इम्यून सिस्टम अच्छे से काम करे। हमारे इम्यून सिस्टम पे हमें भरोसा होना चाहिए और उनको स्ट्रॉन्ग करने की सारी तैयारी अभी से शुरू करें। उसके लिए इम्यून सिस्टम के लिए ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारे हर्ब्स जो बताए गए हैं सिर्फ वो खा लें और आप निश्चिंत हो जाएं कि हमारा इम्यून सिस्टम ठीक काम कर रहा है, बल्कि खाना, लाइफस्टाइल, नींद, जो रात की नींद पूरी करना, ये सब भी इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में हेल्प करता है। तो इन सब बातों का भी ध्यान रखें। कुछ हर्ब्स हैं जैसे अश्वगंधा, गुड़ुची, कालमेघ, वासा, तुलसी, वचा, ये सारे सिस्टम जो जो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे या प्राणवायु स्रोतस पे अच्छा काम करते हैं। तो इनको आप अपने डेली रूटीन में ऐड कर सकते हैं। हल्दी ऐड कर सकते हैं, लौंग भी आप ऐड कर सकते हैं अपने डेली रूटीन में, एक से दो लौंग। इस बात का ध्यान रखें कि कोई भी चीज़ अति मात्रा में एक्सेसिव कंजम्पशन ना करें। इसके लिए आपको आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह लेकर ही इसकी कंजम्पशन स्टार्ट करें। ayurveda की चिकित्सा अगर सीवियर सिम्टम्स आ रहे हैं तो बाकी दूसरे पैथी में जो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, जैसे कोई भी पैथी में सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही होगा, वायरल इन्फेक्शन के लिए एज सच कोई ट्रीटमेंट नहीं है, अभी तक नहीं है। तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही होगा, जैसे माइल्ड है, कफ है, फीवर है तो उसके लिए अलग हर्ब्स लेने होंगे, डायरिया डिसेंट्री है तो इसके लिए अलग हर्ब्स लेने होंगे, बॉडी एक बॉडी पेन है, चेस्ट कंजेशन है, इसके लिए अलग हर्ब्स लेने की ज़रूरत है। तो डिपेंड करता है कि अगर माइल्ड सिम्टम है, कॉमन सिम्टम है तो वो आपका इम्यून सिस्टम ऑटोमेटिकली उसको हील कर लेगा। लेकिन अगर ये सीवियर या माइल्ड सिम्टम आ रहे हैं तो आपको ayurveda डॉक्टर से हेल्प लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो कई ऐसे जो टिश्यू रेमेडीज़ होती हैं ayurveda में, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट के अलावा टिश्यू रेमेडीज़, it means कि जो टिश्यू होता है जैसे लंग्स है या हार्ट है, इनको स्ट्रॉन्ग बनाने की जो मेडिसिन होती है, जो हर्ब्स होते हैं जो इन पे सीधा काम करते हैं, उनको लेने की ज़रूरत है, वो भी मेडिकल एडवाइस के साथ। तो अगर आप वो लेते हैं तो आपका ये जो ओमाइक्रॉन का जो वायरल इन्फेक्शन है ये जल्दी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा एक तेल जो बहुत पिछले वेव में काफ़ी फेमस हुआ था, अनु तेल, या कोई भी तेल, तिल का तेल ले सकते हैं आप, सरसों तेल भी ले सकते हैं। इसका प्रतिमर्श नस्य, ऐसा माना गया है कि नासा ही शीर्षो द्वारम, जो सुप्राक्लेविकुलर जॉइंट होता है, इसके ऊपर की जितनी भी व्याधियां होती हैं उनको नस्य से ठीक किया जा सकता है। तो नाक में जो ऑयल पुलिंग थेरेपी है, जो नेज़ल ड्रॉप डालते हैं ऑयल की, वो लेना बहुत ज़रूरी है। Two to four drop is sufficient enough, हर किसी के लिए वो ले लेना चाहिए। बस ये ध्यान रखें कि रात में ना लें, सोते वक्त ये जो ऑयल है वो अपने नाक में ना डालें, दिन के समय डालें और स्टीम लेकर पूरा जो नेज़ल एरिया है, जो साइनसेस हैं, इनको क्लीन करके अगर आप डालेंगे तो ज़्यादा रिज़ल्ट आएगा। इसके अलावा खाना पीना में आपको लघु आहार, ऐसा वर्णन किया गया है कि हल्का खाने वाला, light in sense of digestion, जो हल्के जो आहार होते हैं जैसे मूंग दाल है या सब्जियों का सूप है, इस तरह का आहार आप अपने खाने में रखें। खाने के अलावा पानी का विशेष ध्यान रखें, पानी उबाल कर ल्यूकवार्म करके पिएं। अभी सर्दियों का मौसम है तो गर्म पानी बहुत अच्छा काम करेगा। इसको आप फ्लेवर्ड भी कर सकते हैं जो डाइजेशन के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होगा। जैसे आप इसमें जीरा डाल सकते हैं, अजवाइन डाल सकते हैं, हल्दी भी डाल सकते हैं। अपने अपने प्रकृति के अनुसार इसको आप सेवन करें। हमेशा याद रखें कि अति सर्वत्र वर्जयेत, किसी भी चीज़ का एक्सेसिव यूज़ नहीं करना चाहिए, तो ये इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके अलावा योगा, मेडिटेशन या ब्रीदिंग एक्सरसाइज, प्राणायाम एक्सरसाइज जो है उसको ज़रूर करना है ताकि आपके जो जो श्वसन की मसल्स हैं, जो मांसपेशियां हैं, वो ठीक से काम करती रहें और उनकी उनमें टोनअप बना रहे। आप जब थके होते हैं या सिम्टम में होते हैं तो हम बिल्कुल थक जाते हैं, लेकिन फिर भी बेड पे भी बैठ के अगर आप अनुलोम विलोम प्राणायाम करते हैं तो ये काफ़ी हद तक आपको हेल्प करेगा बीमारी से बाहर निकलने में। तीन चार दिनों तक वेट करना या ऑब्ज़र्व करना बहुत ज़रूरी है। पैनिक होकर बहुत सारी दवाइयाँ एक साथ कंज्यूम ना करें और शांति से काम लें। अपने अपने बॉडी को ऑब्ज़र्व करें, वो क्या चाह रहा है, क्या मांग रहा है, उसके अकॉर्डिंग घर में बहुत सारे हर्ब्स होते हैं या कोशिश करें कि आयुर्वेदिक हर्ब्स से आपका काम बन जाए। बहुत तरह तरह की दवाइयाँ लेने से भी इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है और पैनिक करने से भी इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है। तो इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है कि बहुत कामली इस सिचुएशन को हैंडल करना होगा। नींद पूरी लें क्योंकि नींद नींद इज़ बहुत ज़रूरी है कि बॉडी जो है वो नींद में, डीप स्लीप में ही हील करती है अपने आप को, या सारी दवाइयों का अफेक्ट जो है, रिज़ल्ट जो है वो गहरी नींद में ही आता है। तो नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब सारी चीज़ें आप करेंगे तो इस तरह के कोई भी इन्फेक्शन, कोई भी वेरिएंट आएगा, आप आसानी से बच सकते हैं। पर यह भी ध्यान रखें कि इम्यूनिटी एक दिन में बिल्ड नहीं होती है या कोई सर्टेन टैबलेट और चूर्ण खा के इम्यूनिटी बिल्ड नहीं की जा सकती है। आपको अपना आहार, अपना लाइफस्टाइल, अपनी नींद, इन सब पे जब तक आप पूरी तरह से ध्यान नहीं रखेंगे आपकी इम्यूनिटी नहीं काम करेगी और किसी भी वायरस से कमज़ोर पड़ जाएगी और आपको उससे लड़ने की क्षमता ख़त्म हो जाएगी। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आयुर्वेद से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। धन्यवाद।